भारती राजनीती में एक ऐसा चहरा जो कभी किसी पहचान का मोहताज नहीं रहा जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राहुल गांधी की ये एक ऐसे नेता है जो विरासत में राजनीती पाकर भी संघर्ष की राह खुद चुनते हैं जहां एक ओर राजीव गांधी और सोनिया गांधी की विरासत का दवाव है वहीं दूसरी ओर अपनी खुद की पहचान बनाने की चुनोती उन्होंने अपने करियर के शुरुवात से ही युवाओं की आवाज बन कर गरीबों और किसानों के हक के लिए आवाज बुलंद की चाहे संसदों या सडकों का मंच राहुल गांधी ने हर बार अपनी बात को बेबाकी से रखा आलोचनाय आईं हार का सामना भी करना पड़ा लेकिन राहुल गांधी कभी पीछे नहीं हटे उनके हर कदम में एक ही सोच देश बदलेगा तब ही आगे बढ़ेगा आज हम बात करेंगे राहुल गांधी के संगर्ष सफलता और उन अनकही कहानियों की जो उन्हें बनाती है एक जुनूनी नेता तो चलिए जानते हैं इस नेता की कहानी जिसने राजनीती को सिर्फ खेल नहीं बल्कि एक मिशन बना दिया राहुल गांधी का नाम भारती राजनीती में किसी पहचान का महताज नहीं है इनका जन्व 19 जुन 1970 को नई दिल्ली में हुआ इनके पिता राजिल गांधी और मा सूनिया गांधी राजनीती के दिगश परिवार से हैं वहीं इनके दादा दादी, इंदिरा गांधी और पंडित नहरू दोनों ही भारत के पूर प्रधान मंत्री रह चुके हैं कह सकते हैं कि राजनीती राहुल गांधी के नसों में दोड़ती है राहुल गांधी की शिक्षा की बात करें तो उन्होंने शुरुवाती पढ़ाई भारत में की और फिर उच्च शिक्षा के लिए हौवर्ड यूनिवसिटी और कैम्बर्ज यूनिवसिटी का रुख किया एक प्रतिष्टित राजनीतिक परिवार से होने के बावजूद राहुल ने राजनीती में अपनी एक अलग पहचान बनाने की ठानी साल 2004 में उन्होंने अमेठी लोकसभा शेत्र से चुनाव लड़कर राजनीती में कदम रखा चुनाव जीतते ही उन्होंने संसद में अपनी धमाकेदार उपस्ति की दर्ज कराई और कॉंग्रिस पार्टी के कामों को नई दिशा देने की कोशिश की राहूल गांधी ने युवाओं की समस्याओं, किसानों की दुर्दशा और गरीबों की मदद जैसे मुद्धों पर खुल कर बात की वो अपने बयानों, जनसभाओं के जरिये जनता के बीच एक नई उर्जा और उमेठ जगाने की कोशिश करते रहे कॉंग्रेस पार्टी को नई ताकत देने के लिए उन्होंने कई योजनाओं का नेत्रित्तों किया और राज्य से लेकर राश्री अस्तर तक चुनावी रणनीतियों का मार्ग दर्शन किया राहुल गांधी युवाओं के बीच एक प्रेणना बने और उनके लिए एक आवाज भी चाहे वो बेरोजगारी का मुद्दा हो, किसानों की आत्महत्या या सामाजिक अन्याए राहुल गांधी ने हर मुद्दे पर बेबाकी से अपनी राय रखी राहुल गांधी ने कॉंग्रिस पार्टी में कई एहम भूमिकाई निभाई है उन्होंने पार्टी के युवाविंग को सशक्त किया और युवाओं को राजनीती में सक्रिय रूप से जुड़ने के लिए प्रिरित किया कॉंग्रिस के अध्यक्ष के तौर पर राहुल गांधी ने पार्टी की नीतियों को धार दी और देश के अलग-अलग मुद्दों पर अपनी स्पुष्ट राय और विचार रखे उन्होंने अपने राजनीती करियर में कई महत्वपूर्ण कदम उठाए और कई उलेखनी उपलब्धियां हासल की उनका फोकस हमेशा ग्रामीन विकास और युवाओं के मुद्दों पर रहा है राहुल ने ग्रामीन इलाकों में विकास और बुनियादी सुवधाओं के सुधार के लिए कई पहल की उनकी एक प्रमुख योजना नियाए है जिसका मकसद गरीब और कमजोर वर को आर्थिक मदद देना था ताकि सामाचिक और आर्थिक आसमानता को कम किया जा सके इस योजना के जरिये उन्होंने गरीब परिवारों को रहत देने का प्रयास किया किसानों की बात करें तो राहुल गांधी ने हमेशा उनके हितों की रक्षा की है उन्होंने किसानों के आंदोलन का समर्थन किया और कृषी शेत्र में सुधार लाने के लिए कई नीतियों का समर्थन किया उनका उदेश किसानों की समस्याओं को हल करना और उनकी जिंदगी को बहतर बनाना रहा है हाला की राहुल गांधी का सफर हमेशा आसान नहीं रहा चुनावी हार और पार्टी के भीतर की चुनौतियों ने उन्हें कई बार मुश्किलों में डाला लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी उनकी राजनीतिक संगर्ष और होसले की कहानी है जिसमें वो अपने आलोचकों की परवाह किये बिना आगे बढ़ते रहे और कॉंग्रिस को नई दिशा देने की कोशिश कर दे रहे राहुल गांधी की राजनीति में उतार चड़ाओं ने कॉंग्रिस पार्टी को कई चुनावी हार का सामना करवाया विशेश रूप से साल 2014 और 2019 की लोकसभा चुनावों में पार्टी को बड़े पैमाने पर हार का सामना करना पड़ा इन हारों ने राहुल गांधी की राजनीतिक रणनीतियों पर सवाल उठाए कॉंग्रिस पार्टी के भीतर का विवाद और मतभेद भी खुल कर सामने आए पार्टी के भीतर की सवाल की समस्याएं राहुल गांधी के लिए चुनावी पूर्ण रही है इन समस्याओं ने पार्टी की एकता और चुनावी प्रदर्शन को प्रभावित किया इन चुनोतियों और विवादों के बावजूद राहुल गांधी ने अपने राजनीती को जारी रखा और विभिन्न मुद्दों पर अपनी आवाज उठाना जारी रखा है। बेहत पसंद है। दुनिया के अलग-अलग कोनों की सैर और नई जगहों का अनुभव उन्हें जीवन के नए पहलूँ से रूबरू कराता है। इसके अलावा राहुल जी को किताबों का भी गहरा शौक है। वो अलग-अलग विश्यों पर पढ़ना पसंद करते हैं। जिसस वो पार्टी की नीतियों और रणनीतियों में एहम भूमी का निभा रहे हैं। उनकी मौझूदगी पार्टी के लिए नई उर्जा का काम करती है। खासकर चुनावी अभियानों और राजनीतिक गतिविधियों के दोरान फिलहाल उनका ध्यान भविश्यकी योजनाओं औ और राजनीतिक रणनीतियों पर केंदरित है। वो पार्टी को मजबूत बनाने, समाज के अलग-अलग मुद्दों पर ध्यान देने और खासकर युवाओं और गरीब तबके के लिए नई नीतियों पर काम कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हमारे नए वीडियो सबसे पहले पहुँचें।